अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel Hira kitchen में है और मेरे किचन में है बहुत सारी रेसिपीज़ तो जल्द ही कर लीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। जाते जाते एक प्यारा कमेंट करते जाएं, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक देखिएगा, तभी आप लोगों के लिए मेरी रेसिपीज़ बनेंगी सिंपल, इजी एंड टेस्टी। तो आते हैं आज की रेसिपी पर।
तो गाइस आज की रेसिपी है Fatayer, एक Arabic डिश। तो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक बाउल में ले लेंगे हम one and half cup all purpose flour यानी कि मैदा, और वन कप लेंगे हम बाद में। वन टीस्पून ये शुगर गई है, वन टीस्पून अब जाएगा इंस्टेंट ईस्ट, और जी अब ये मैं ले रही हूँ वन टीस्पून सॉल्ट, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा। और कुछ ऑयल ले रही हूँ, आप घी या बटर भी ले सकते हैं। और ये एक अंडा गया है जिसे मैंने अच्छे से फेंट लिया था। और अब हम इसे वार्म मिल्क के साथ, यानी नीम गर्म दूध है, ना ज़्यादा गर्म लीजिएगा ना ठंडा, इसे स्पून के हेल्प से अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। देखिए लम्स ना पड़े और बहुत अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैंने वन कप मैदा और डाला है और मैं इसे फटाफट फटाफट इसका Dough रेडी कर रही हूँ। और वार्म वाटर में स्पून से ले रही हूँ ताकि ज़्यादा पतला ना हो जाए Dough हमारा। और ये Dough हो गया है रेडी और इसे मैं टू आवर्स के लिए रेस्ट पर रख रही हूँ। मैं इसे रैप कर कर टू आवर्स के लिए रख दूँगी और जब तक ये रेस्ट पर रहेगा हम तब तक कर लेते हैं इसकी फीलिंग रेडी, स्टफिंग इसकी रेडी कर लेते हैं। तो गाइस स्टफिंग के लिए मैंने एक पैन में ले रही हूँ two to three spoon table spoon oil. आप लोग देख लीजिए बहुत कम ऑयल है, ज़्यादा नहीं लेंगे। और इसमें मैं डालूँगी चॉप्ड गार्लिक यानी कि लहसुन, ये चॉप्ड है और इसे हल्का सा सौटे करेंगे, पेस्ट मत लीजिएगा, चॉप्ड ही लीजिएगा। और ये एक नॉर्मल साइज़ की प्याज है, ना बड़ी थी ना ज़्यादा छोटी थी, और इसे भी मैंने ऐसी रफली चॉप करा है और इसे भी सौटे कर लेंगे। और ये सौटे हो चुकी है ब्राउन, हमें कुछ भी कलर नहीं लेना है, बस सौटे करना है। तो ये कुछ शिमला मिर्च है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा। ये मैंने थोड़ी सी ली है शिमला मिर्च और इसे भी मैं प्याज और लहसुन के साथ अच्छे से सौटे कर रही हूँ। अब मैंने 200 ग्राम यानी दो चिकन ब्रेस्ट थे, ये बॉईल कर लिए हैं और ये मैं इसमें मिला मिक्स कर दूँगी। अच्छे से मैंने इसे बॉईल करके एकदम <clears throat> कर लिया है। अब ये मैंने डाला है half teaspoon white pepper, half teaspoon black pepper यानी सफ़ेद और काली मिर्च का पाउडर। और ये कुछ गई हैं ड्रॉप्स मस्टर्ड पेस्ट की, और ये ऑप्शनल है, मत डालिएगा। और ये मैं वन एंड हाफ स्पून डाल रही हूँ सॉल्ट।
और इसके साथ ही मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी मायोनीज़। मैं इसमें थ्री स्पून मायोनीज़ के ले रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मायोनीज़ को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। और देखिए ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब आप वैसे तो जितनी चाहे इतनी वेजीज ले सकती हैं। मैं ले रही हूँ इसमें स्वीट कॉर्न है, ये मैंने ऐड करे, थोड़े से स्वीट कॉर्न ऐड कर रही हूँ और इसे भी मैं मिक्स कर दूँगी। देखिए ये भी मिक्स हो गए और ग्रेवी एकदम रेडी हो चुकी है। अब मैं इसमें हरा प्याज यानी कि स्प्रिंग ओनियन थोड़ी सी है लास्ट में ये डालेंगे और इसे टू टू थ्री सेकेंड सिर्फ हल्के सा सौटे करेंगे और गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और हमारी ये स्टफिंग बनकर एकदम रेडी है। तो आ जाते हैं उधर Dough पर। तो देखिएगा इस टू आवर्स बाद हमारा जो Dough है वो एकदम बहुत अच्छा हो चुका है। मैंने इसके दो पीस कर लिए हैं। फर्स्ट पीस का मैं थोड़ा सा स्लैब पर डाल रही हूँ सूखा आटा और इसकी हम रोटी जितनी बड़ी हो सकेगी इतनी रोटी बेलेंगे और ये ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए और ना ज़्यादा मोटी, सेम होनी चाहिए। और एक पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से हम साइड्स के इसके किनारे निकाल देंगे और एक स्क्वायर शेप में हम ले लेंगे, इस तरह से कट कर लेंगे। और जो बाकी हमारा Dough ये साइड्स जो बची हैं इसे हम दोबारा अपनी एक फिर शीट बना लेंगे। इस बचे हुए Dough की हम फिर शीट बना लेंगे और फिर एक एक कर कर हम बनाना स्टार्ट करते हैं Fatayer. तो अब थोड़ा सा बेलन से थोड़ी सी चौड़ाई में बढ़ा लीजिए और कुछ नहीं, थोड़ा अगर कहीं से ऐसा हो भी रहा है और बीच में हम रखेंगे स्टफिंग और बीच में, और ये मैं इसमें लगाऊंगी तीन कट और मैं आपको दूसरी भी बताऊंगी ज़्यादा कट वाली भी। मैंने तीन लगाए हैं और एक अंडे को मैंने अच्छे से फेंट कर रख लिया था और ब्रश की हेल्प से मैं इस तरह ये अंडा लगा रही हूँ। अगर आप एगलेस बनाना चाहते हैं तो इसकी जगह आप मैदे का पेस्ट बनाकर वो लगा लीजिए और इसे अच्छे से फोल्ड कर देंगे, साइड से एकदम चिपका देंगे और इधर से भी। और ये देखिए हमारी Fatayer बनकर रेडी है। बहुत सी सारी शेप्स में होती है, मैंने इस टाइम इसी शेप में बनाई है और इंशाल्लाह आगे मैं और भी शेप्स बताऊंगी। एक बार और मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ। तो ये देखिए इधर मैंने रख ली है और ये देखिए मैं इसमें ज़्यादा और करीब करीब कट लगा रही हूँ। ये देखिए तो थोड़ा ये और ज़्यादा अच्छा लगेगा पास पास। और इसी तरह ये एग लगा दिया है सब साइड हमने बहुत अच्छे से और इसे कर देते हैं फोल्ड।
तो थोड़ा मैं उंगली से लगा देती हूँ जहाँ अंडा अच्छे से नहीं लगा और ये मैंने कर दिया है इसे फोल्ड और चिपका देते हैं अच्छे से। ये चिपक गया है और अब उठा लेते हैं दूसरी साइड और ये देखिए, ये थोड़ा दिख रहा है, इसे सही कर देते हैं। ये Fatayer बनकर रेडी है। इस तरह आप किसी भी बहुत सारी शेप्स में बनाकर रेडी कर सकते हैं। अब मैंने ग्रीस कर लिया था ट्रे को बटर और आटे से और अब मैं इसे थर्टी मिनट्स के लिए फिर दोबारा रेस्ट पर रख दूँगी। तो ये थर्टी मिनट्स हो चुके हैं और मैं और मैं ये अंडा लगा रही हूँ और ये कि मैंने दूसरा एक ब्रेड टाइप में भी बना ली थी Fatayer और मैं वन एटी डिग्री पर इसे ट्वेंटी मिनट्स से मैंने बेक कराया, Fatayer बनकर रेडी है। और ये देखिए कितने सॉफ्ट और मुलायम बने हैं। आप बेक ना करना चाहें तो आप फ्राई कर लीजिए, फ्राई में भी ये बहुत सही रहेंगे। तो ओके गाइज़, अल्लाह हाफिज़, चलती हूँ, फिर मिलेंगे हीरा के किचन में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ।